हेलो दोस्तों, मेरा नाम है दीपांशु कुशवाहा और मैं Agriculture & GK के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। आज हम लोग बात करने वाले हैं Agriculture Previous Year Questions, जो कि आपके, आपके एनएससीएल यानी कि national seed corporation limited के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम एनएससीएल में बार-बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। उन कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले। तो बस लगे रहिए इसी प्रकार हमारे साथ, क्योंकि अब की बार एनएससीएल पार। चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले यदि अभी तक आपने हमारे official application Agriculture & GK को डाउनलोड नहीं किया है तो प्लीज़ डाउनलोड कर लीजिएगा, जहां पर हमारे courses, test series, study material के साथ साथ आपको आईसीएआर के ई नोट्स भी प्रोवाइड किए जाएंगे। तो डाउनलोड करने की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप लोग इसे डाउनलोड कर सकते हैं और प्ले स्टोर ऐप से भी आप लोग इसे डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही साथ यदि अभी तक आपने हमारे official YouTube channel Agriculture & GK को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें, ताकि यहाँ से आने वाली प्रत्येक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। देखिए, यदि आप लोग प्रिपरेशन कर रहे हैं नेशनल सीड कॉरपोरेशन की, तो हमारा प्लेटफॉर्म Agriculture & GK आप सभी के लिए लेकर आया है ई बुक्स। इन ई बुक्स में आप सभी को आपके एनएससीएल के सिलेबस के आधार पर पूरा कंटेंट प्रोवाइड किया जाएगा। इसमें आपको एक सुटेबल कंटेंट मिलेगा, एक सिलेक्टेड मैटर मिलेगा, बहुत ज़्यादा चीज़ें पढ़ने की आवश्यकता नहीं होगी। एक सिलेक्टेड मैटर जो होता है, कहते हैं कि देखिए समुद्र जो है एक तरीके से कह सकते हैं कि जो शिक्षा है, ज्ञान है, वो एक अपार समुद्र है। इस प्रकार पूरे जो है चीज़ों को हम लोग ग्रहण नहीं कर सकते हैं, नहीं ले सकते हैं। यदि किसी एग्जाम को क्रैक करना होता है तो हमें उसके लिए सिलेक्टेड मैटर पढ़ना पड़ता है। ये सबसे बड़ी बात होती है, हमें क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना है सबसे ज़्यादा मैटर ये करता है। तो यदि आप इस एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं, यदि आप भी अपने सिलेक्शन को इंश्योर करना चाहते हैं, तो आप इन ई बुक्स को परचेज कर सकते हैं। परचेज करने के लिए आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा, वहां पर आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं, हाई लिख के भेजिएगा। आप गूगल पे या फ़ोन पे के थ्रू आप हमसे, आ, पे करेंगे और आप उसका जो स्क्रीनशॉट सेंड करेंगे उसी के हिसाब से हम आपको जो है उसके बाद ई बुक्स प्रोवाइड कर दी जाएंगी, ठीक है, पीडीएफ फॉर्म में। तो आगे बढ़ते हैं, देखिए क्वेश्चंस के बारे में बात करते हैं। तो आपका क्वेश्चन क्या पूछा गया, जितने भी लोग यहाँ पर लाइव जुड़े हैं सभी को वेरी गुड मॉर्निंग, सभी को वेरी गुड मॉर्निंग, जितने भी लोग जुड़े हैं।
एक बार सेशन को लाइक अवश्य करें, एक बार सेशन को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इसे शेयर भी करें। क्या करें? ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करें। गुरुजी आर यू के फॉर्म यूपी वाले नहीं, यूपी वाले जो है इसमें फॉर्म नहीं अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। ये जो है आपकी जो वैकेंसी है वो आपकी छत्तीसगढ़ की वैकेंसी है, सीजी व्यापम, ठीक है। तो यहाँ पर सिर्फ आपके छत्तीसगढ़ वाले अप्लाई करेंगे, यूपी वाले अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है। क्लियर है? देखिए क्वेश्चन को पढ़िएगा, क्वेश्चन आपका क्या पूछा गया। क्वेश्चन पूछा गया as a general rule symptoms of nitrogen deficiency is first noticeable in. जो आपके नाइट्रोजन होता है, नाइट्रोजन के सिम्टम्स आपके पौधों पर, किस पौधे के किस भाग पर कह सकते हैं, प्लांट के किस भाग पर हमें ये दिखाई देते हैं, कहां पर दिखाई देते हैं। देखिए आपके ऑप्शन दिए गए upper leaves, lower leaves, younger leaves, या फिर आपकी कह सकते हैं लोअर एंड ओल्डर लीव्स, ठीक है। तो देखिएगा सबसे पहले एक चीज को समझ लीजिए कि जैसे मान लीजिए आपका कोई प्लांट है, ठीक है, आपका कोई प्लांट है, इस प्लांट पर ये आपकी पत्तियां लगी हुई हैं, ठीक है, ये आपकी लीव्स लगी हुई हैं। इन लीव्स में अब आप एक बात बताइए, कोई भी आपकी लीव्स हो सकती है, इनमें से जो आपकी लीफ है, ठीक है, जो आपकी नीचे वाली लीव्स होगी यानी कि लोअर लीफ होगी, वही आपकी ओल्डर लीफ होगी। कैसे होगी? जो आपकी लोअर लीफ होगी वही आपकी ओल्डर लीफ होगी, क्योंकि देखिए पौधा ऊपर की ओर वृद्धि करता है तो सबसे पहले नीचे वाली जो लीफ होगी वो आपकी पहले निकली हुई होगी, और जब पहले निकली हुई होगी तो वो आपकी ओल्डर लीफ भी कही जाएगी, ठीक है। तो अब वो नीचे होगी, लोअर पोर्शन पर होगी, पहले निकली होगी, तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे, ओल्डर या फिर लोअर लीफ, ठीक है, क्लियर है। यानी कि ओल्डर लीफ और लोअर लीफ एक ही बात होती है। अच्छा, दूसरा क्या बताया गया? दूसरा बताया गया अपर लीफ। अपर लीफ देखिए जो आपकी न्यू लीव्स होती हैं वही आपकी अपर लीफ होती हैं। क्यों? क्योंकि अपर वाला जो पोर्शन होता है, ऊपर वाला, वहां पर आपकी नई, ऊपर वाले पोर्शन पर नई पत्तियां निकलती हैं, क्योंकि नई पत्तियां, पौधा जब ऊपर की ओर ग्रो करता है, अपर की ओर ग्रो करता है, तो वहां पर न्यू लीव्स का फॉर्मेशन होता है, जहां पर जो आपकी अपर लीफ और न्यू लीफ आपकी समान होती हैं। क्या होती हैं? समान होती हैं। तो यहां पर ऑप्शंस दिए गए upper leaves, lower leaves, younger leaves, lower and older leaves, ठीक है, इतनी बात समझ गए। अब देखिए यंगर लीफ भी हम लोग अपर लीफ को कह सकते हैं। किसे कह सकते हैं? जो आपकी यंगर लीव्स होती हैं उन्हीं को हम लोग क्या कह सकते हैं, अपर लीव्स कह सकते हैं, या इसी को हम लोग न्यू लीफ भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं?
निधि पटेल जी अपर लीफ बता रही हैं, देख लीजिए एक बार प्लीज, एक बार सुन लीजिएगा इस क्वेश्चन को सही से। हमने आपको एक बार बताया भी था, क्या बताया था कि देखिए जो आपके न्यूट्रिएंट्स डेफिशिएंसी के सिम्टम्स होते हैं वो प्लांट के किस भाग पर शो करते हैं, इस बात के बारे में हमने आपको बताया भी था, हमने आपको ट्रिक भी बताई थी। क्या बताई थी? हमने आपको ट्रिक भी बताई थी। हमने कहा था इसे कभी मत भूलना, यदि वो ट्रिक भूल गए हैं तो प्लीज फिर से लिखिएगा। देखिए क्या बताया गया, नाना पाटेकर मांगे मोहब्बत ओल्ड लेडी से, किससे? ओल्ड लेडी से, यानी कि ओल्ड लेडी का मतलब क्या हो गया? ओल्ड लीफ। क्या हो गया? Old leaf. Old lady का मतलब क्या हो गया? Old leaf. तो ओल्ड लीफ पर हमें किस किस के कमी के लक्षण दिखाई देते हैं? नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, मैग्नीशियम और आपका मोलिब्डेनम। तो ये चीजें याद रखनी है आपको, कुछ याद नहीं रखना, सिर्फ इतना कि नाना पाटेकर मांगे मोहब्बत ओल्ड लेडी से, नाना पाटेकर एन पी के मांगे मतलब एम जी, एम ओ मतलब मोहब्बत, तो यहां से आपका क्या हुआ? ओल्ड लेडी मतलब ओल्ड लीफ। इस पर ओल्ड लीफ पर हमें नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, एमजी यानी कि मैग्नीशियम और मोलिब्डेनम के डेफिशिएंसी सिम्टम्स दिखाई देते हैं। ठीक है, क्लियर है। आगे देखिएगा, अगला बताया गया, देखिए क्या, न्यू, न्यू लीफ या कह सकते हैं नए लड़के, नए लड़के कैसे होते हैं? सरफिरे माने क्यों, क्या माने क्यों? तो जो आपकी न्यू लीव्स होती हैं, क्या होती हैं? न्यू लीव्स होती हैं, उन पर सल्फर, एफ ई मतलब आयरन, मैग्नीज और कॉपर, सल्फर, आयरन, मैग्नीज और कॉपर, इन सभी के लक्षण दिखाई देते हैं। क्या इन सभी के लक्षण दिखाई देते हैं? किसके? सल्फर, आयरन, मैग्नीज और आपके कॉपर के लक्षण हमें कहां पर दिखाई देते हैं? न्यू लीफ पर दिखाई देते हैं। नए लड़के का मतलब होता है न्यू लीफ, ठीक है। ओल्डर, ओल्ड लेडी का मतलब ओल्ड लीफ, नए लड़के से मतलब यहां पर क्या है? यहां पर है आपकी न्यू लीफ। तो न्यू लीफ पर सल्फर, आयरन, मैग्नीज और कॉपर के लक्षण दिखाई देते हैं, ठीक है। और देखिएगा बड, जो बड होती है, bud, apical bud, apical bud पर हमें कैल्शियम और बोरॉन के लक्षण दिखाई देते हैं, कैल्शियम और बोरॉन की डेफिशिएंसी के सिम्टम्स दिखाई देते हैं, ठीक है। इतनी बात क्लियर है? तो ये चीजें आपको क्लियर हो गई होंगी कि देखिए न्यू लीफ पर या फिर ओल्डर लीव्स पर या फिर आपकी कह सकते हैं लोअर लीव्स पर। तो लोअर लीव्स पर किसके लक्षण दिखाई देते हैं? नाना पाटेकर मांगे मोहब्बत ओल्ड लेडीज, यानी कि नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, मैग्नीशियम और मोलिब्डेनम। अब देखिएगा यहां पर जो आपका राइट आंसर होने वाला है, पूछा गया है नाइट्रोजन डेफिशिएंसी हमें कहां पर दिखाई देगी? नाइट्रोजन डेफिशिएंसी हमें लोअर और ओल्डर लीव्स पर दिखाई देती है। कहां पर उसके डेफिशिएंसी सिम्टम्स तो होते हैं? लोअर एंड लोअर लीव्स पर, ओल्डर लीव्स पर दिखाई देती है। जब नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी हो जाती है तो हमें कुछ इस प्रकार के लक्षण दिखाई देते हैं, है, कुछ इस प्रकार के लक्षण हमें दिखाई देते हैं कब, जब आपके नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी हो जाती है आपके प्लांट में, तो हमें कुछ इस प्रकार के लक्षण दिखाई देते हैं। ठीक है, इतनी बात क्लियर है, यहां तक आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब इसके बाद आप लोग इस बात को मत भूलिएगा कि हमें किस न्यूट्रिएंट के लक्षण या किस एलिमेंट के सिम्टम्स, डेफिशिएंसी सिम्टम्स हमें पौधे के किस भाग पर दिखाई देते हैं। ठीक है, क्लियर है, आगे बढ़ा जाए। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, अगला क्वेश्चन पूछा गया first intergeneric hybrid triticale was produced by, किसके द्वारा इसे प्रोड्यूस किया गया था? आप सभी लोग कृपया करके कमेंट सेक्शन में आंसर को टाइप कीजिएगा। जितने भी लोग जुड़े हैं प्लीज़ एक बार सेशन को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें ताकि हमें थोड़ा सा और आनंद आए इस क्लास को करने में। जितने ज़्यादा लोग जुड़ेंगे उतना ज़्यादा आनंद आएगा। तो प्लीज़ एक बार सेशन को लाइक और शेयर अवश्य करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सेशन को पहुंचाएं, मज़ा आएगा इस लाइव सेशन में क्वेश्चन को करने में। बेहतरीन क्लास होने वाली है, तो प्लीज़ जुड़ जाइएगा। देखिए क्वेश्चन पूछा गया कि first intergeneric hybrid, first intergeneric hybrid, intergeneric, देखिए हर एक शब्द का हम लोगों को क्या करना होता है, हम लोगों को पोस्टमार्टम करना होता है। तो इंटरजेनरिक का मतलब क्या होता है? देखिए इंटर का मतलब होता है जहां पर देखिए दो चीजें होती हैं, एक होता है इंटर और दूसरा होता है इंट्रा। यहां पर लड़के बहुत ज्यादा क्या होते हैं, कंफ्यूज होते हैं। देखिए इंटर का मतलब होता है डिफरेंट, हमेशा याद रखना, इंटर का मतलब होता है डिफरेंट और इंट्रा का मतलब होता है सेम। क्या होता है? इंट्रा का मतलब होता है सेम। ठीक है, क्लियर है। अब देखिए इंटर लिखा गया यानी कि डिफरेंट, और जेनरिक मतलब क्या होता है, जेनरा या फिर कह सकते हैं जीनस। तो जब डिफरेंट जीनस के साथ क्रॉस करवाया गया, पहला हाइब्रिड बना था ट्रिटिकेल, जो कि किसने बनाया था, किसने बनाया था? तो देखिए किस वैज्ञानिक ने बनाया था, उनके नाम यहां पर दिए गए हैं, ऑप्शंस आपको दिए गए हैं, कार्पेचेंको, रिम्पू, फेयरचाइल्ड या फिर आपके कोलरियूटर। जितने भी लोग जुड़े हैं प्लीज एक बार यहां पर कमेंट सेक्शन में टाइप कीजिएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। देखिए डिफरेंट या सेम। अब देखिए जैसा कि आपको पता होगा जो ट्रिटिकेल बना था वो किससे बना था, ट्रिटिकम एस्टिवम, ट्रिटिकम एस्टिवम और आपका राई का क्रॉस करवाया गया था। किसका? राई का क्रॉस करवाया गया, जिसमें आपका जो सिकेल सीरियल था, क्या सिकेल सीरियल, राई का साइंटिफिक नेम सिकेल सीरियल होता है। तो इन दोनों के साथ जब क्रॉस करवाया गया तो हमें क्या प्राप्त हुआ था, ट्रिटिकेल प्राप्त हुआ। क्या? ट्रिटिकेल प्राप्त हुआ। और ये जो आपका ट्रिटिकेल है ये फर्स्ट मैन मेड सीरियल था। कैसा था? फर्स्ट मैन मेड सीरियल इसे कहा जाता है। और इसकी जो एक वैरायटी है T T one two one zero, ये T L one two one zero, ये आपकी पंजाब में एज ए फॉडर क्रॉप बहुत ज़्यादा ग्रो की जाती है। किसके रूप में? फॉडर क्रॉप के रूप में इसकी ये वैरायटी बहुत ज़्यादा ग्रो की जाती है, इसकी ट्रिटिकेल की। तो ये चीज़ें पूछ ली जाती हैं इन सभी के, जो इन सभी चीज़ों को आपको याद रखना है। क्या करना है? याद रखना है। तो देखिए किस वैज्ञानिक ने इसे बनाया था? इसे बनाया था आपके रिम्पू नामक वैज्ञानिक ने। किसने? रिम्पू नामक वैज्ञानिक ने, यानी कि option B is the right answer. और देख लीजिएगा कुछ इससे रिलेटेड, जैसे कार्पेचेंको दिया गया। कार्पेचेंको ने क्या किया था? कार्पेचेंको एक आपके वैज्ञानिक थे जिन्होंने रेफेनोब्रेसिका बनाया था। क्या बनाया था? रेफेनोब्रेसिका। अब बोले ये क्या होता है? तो रेफेनोब्रेसिका जब इन्होंने बनाया, इसका मतलब ये था कि इन्होंने एक आपका जो रेफेनस सटाइवस था, रेफेनस सटाइवस यानी कि मूली, और दूसरा आपका ब्रेसिका, ब्रेस्का ओलेरेसिया, ब्रेस्का ओलेरेसिया, दोनों के साथ जब इन्होंने क्रॉस करवाया, यानी कि ये तो आपकी थी कैबेज, क्या थी? कैबेज, और ये आपकी थी मूली यानी कि रेडिश। तो जब कैबेज और रेडिश के बीच में क्रॉस करवाया तो इन्होंने इस बात को सोचा कि क्यों ना ऐसा हो सके कि आपका नीचे यानी कि जड़ में हम, जड़ से हमें मूली यानी कि रेडिश प्राप्त हो और ऊपर जो आपका पोर्शन होता है वहां से हमें क्या प्राप्त हो, वहां से कैबेज प्राप्त हो। यानी कि जो कर्ड होता है, यानी कि हेड कहते हैं कैबेज के खाए जाने वाले भाग को हेड कहा जाता है। ये जो हेड है, ये हेड हमें कैबेज का प्राप्त हो और जो रेडिश है वो हमें मूली की प्राप्त हो, ऐसा इन्होंने सोचा। तो देखिए इसमें जो आपका n is equal to थे, यानी कि two n is equal to कह सकते हैं एटीन थे, यहां भी आपके two n is equal to eighteen. जब इनका क्रॉस हुआ तो हुआ क्या, इसमें स्पॉन्ट क्योंकि होना चाहिए था यहाँ पर two n is equal to eighteen ही, क्योंकि आधा इसका आधा आएगा आधा इसका आएगा, तो एटीन होने चाहिए थे। जब एटीन होंगे तो हुआ क्या, यहाँ पर हो गया स्पॉन्टेनियसली म्यूटेशन। क्या हुआ? स्पॉन्टेनियसली म्यूटेशन हुआ, जिसके कारण यहाँ पर two n is equal to यानी कि क्रोमोसोमल डबलिंग हो गई, जिसके कारण यहाँ पर two n is equal to अट्ठारह ना बनकर कितने बन गए, छत्तीस बन गए। कितने बन गए? छत्तीस बन गए, जिसमें उन्हें जस्ट उल्टा यहाँ पर प्राप्त हुआ। और उल्टा में यहाँ पर क्या प्राप्त हुआ कि जो आपकी मूली थी, यानी कि मूली की इन्हें पत्तियां प्राप्त हुई और जड़ में आपकी पत्ता गोभी प्राप्त हुई, यानी कि कैबेज प्राप्त हुई। तो ये जो आपका है, ये आपका क्या हो गया था, सफल नहीं हुआ था। क्या ये जो आपका कारपेंचो, कारपेचेंको के द्वारा जो बनाया गया था आपका हाइब्रिड, वो यहाँ पर सफल नहीं हुआ था। ठीक है, क्लियर है इतनी बात। आगे देखिएगा, इसके बारे में आप लोग समझ गए होंगे कारपेचेंको के बारे में। फेयर चाइल्ड के बारे में बात करते हैं तो आपके जो फेयर चाइल्ड हैं ये आपके एक वैज्ञानिक थे जिनका नाम था थॉमस फेयर चाइल्ड। क्या नाम था इनका? इनका नाम था थॉमस फेयर चाइल्ड। इन्होंने 1770 में क्या करा, 1717 में इन्होंने एक क्रॉस करवाया था। किसके किसके बीच में? स्वीट विलियम। किसके किसके बीच में? स्वीट विलियम और आपका कार्नेशन के साथ। किसके साथ? स्वीट विलियम और कार्नेशन के साथ क्रॉस करवाया। स्वीट विलियम का साइंटिफिक नेम आपका डाइएंथस बारबाटस होता है और कार्नेशन का साइंटिफिक नेम डाइएंथस क्रायोफाइलियस होता है। ठीक है, अच्छा अब देखिए, जब ये यहां पर स्वीट विलियम और कार्नेशन के साथ क्रॉस करवाया, जिसे हम लोग फेयर चाइल्ड, फेयर चाइल्ड म्यूल के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? फेयर चाइल्ड म्यूल के नाम से इसे जाना जाता है। ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पर ये जो आपका ए, कब करवाया गया था, क्वेश्चन पूछा जाता है, कब करवाया गया था? 1770, 1770 में करवाया गया था। और ये था कैसा? ये आपका फर्स्ट, फर्स्ट इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन था। कैसा था? फर्स्ट इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन था। ठीक है, क्लियर है। तो ये आपका करवाया गया था किसके द्वारा? फेयर चाइल्ड के द्वारा। और यदि बात करते हैं कॉलर यूटर की, तो ये आपके एक महान बॉटनिस्ट वैज्ञानिक थे। कैसे? बॉटनी के आपके वैज्ञानिक थे, जिन्होंने क्या किया था, कॉलर यूटर ने पहली बार डिटेक्ट किया था। किसे डिटेक्ट किया था? सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी को। किसको? जो आपकी सेल्फ इनकम्पैटिबिलिटी होती है उसको पहली बार डिटेक्ट किया था किसने? कॉलर यूटर नामक वैज्ञानिक ने। किसने किया था? कॉलर यूटर नामक वैज्ञानिक ने इसे डिटेक्ट किया था। ठीक है, यानी कि कह सकते हैं ऑब्जर्व किया था। क्लियर है, इतनी बात क्लियर है। तो ये जो आपका क्वेश्चन है, आई होप कि आपको इसके बारे में सारी चीजें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ा जाए, अगला देखिए, अगले क्वेश्चन के और बढ़ते हैं। क्वेश्चन पूछा गया, silk contains a protein known as, जो आपकी सिल्क होता है उसमें कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? देखिए, केसिन, फाइब्रोइन या फिर आपकी सेरिसिन या फिर आपका both B, both one B and C, यानी कि आपका दूसरा और तीसरा। ठीक है, तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा, जैसा कि पता होगा, जो रेशम कीट होता है, यानी कि जो रेशम का कीट होता है।
सिल्क में जो आपका रेशम होता है उसमें कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? जो रेशम होता है उसमें कौन सी प्रोटीन पाई जाती है? ये किसके द्वारा बनाई जाती है? रेशम किसके द्वारा बनाया जाता है? रेशम कीट के द्वारा बनाया जाता है, जिसका साइंटिफिक नेम बोम्बिक्स मोराई होता है। क्या होता है? बोम्बिक्स मोराई होता है। और ये जो है आपका रेशम कीट, इसकी जो सलाइवा होती है वो सलाइवा से क्या करता है? सिल्क को बनाता है। किसको? सिल्क को सलाइवा से बनाता है, जिसमें आपकी दो प्रोटीन्स पाई जाती हैं। कौन कौन सी वो आपकी प्रोटीन्स होती हैं? वो प्रोटीन आपकी फाइब्रोइन और दूसरी आपकी सेरिसिन नामक प्रोटीन होती है। कौन सी? फाइब्रोइन और सेरिसिन नामक प्रोटीन यहाँ पर आपकी होती है, जो कि सिल्क में पाई जाती है, यानी कि रेशम में पाई जाती है। किसमें पाई जाती है? रेशम में पाई जाती है। ठीक है, तो यहाँ पर प्रोटीन की यदि बात की जाए तो प्रोटीन इज अ, प्रोटीन क्या होता है? Protein is a organic compound which is made in composition of different amino acid. किससे मिलकर के बना होता है? ये जो प्रोटीन होता है ये एक ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जो कि विभिन्न प्रकार के अमीनो अम्लों से मिलकर के बना होता है। किससे? विभिन्न प्रकार के अमीनो अम्लों से मिलकर के बना होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? जो राइट आंसर होगा वो होगा बी एंड सी। क्या कह सकते हैं इसे? इसे राइट आंसर इसका क्या होगा? B and C is the right answer. अब देखिए अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो क्वेश्चन आपका क्या पूछा गया? फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन यानी कि F A O was established in, यानी कि जो एफ ए ओ है food and agriculture organisation F A O was established in, कब हुआ था? Nineteen ninety, nineteen ninety five, nineteen, nineteen forty five या फिर आपका 1966 या फिर 1948। ये आपका कब हुआ था? देखिए F O, F A O की बात करते हैं तो यहाँ पर देखिए 1995 की यदि हम लोग बात करें, पहला जो ऑप्शन दिया गया 1995, 1995, 1995 में आप लोग जानते होंगे डब्ल्यू टी ओ, क्या? डब्ल्यू टी ओ यानी कि वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जिसे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसका पूरा नाम होता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसका पूरा नाम होता है। और ये जो है आपका वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, जिसे हम लोग हिंदी में विश्व व्यापार संगठन के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? विश्व व्यापार संगठन के नाम से जानते हैं। ये जो है आपका उन्नीस सौ पंचानवे में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, यानी कि कह सकते हैं कि 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे। कब? 1 जनवरी।
उन्नीस सौ पंचानवे में इसका इस्टेब्लिशमेंट हुआ था और इसका जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर स्थित है? जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। कहां पर? जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। ठीक है, क्लियर है। अब देखिए 1945 की यदि हम लोग बात करते हैं तो 1945 में कब? 16 अक्टूबर, लिख लीजिएगा 16 अक्टूबर 1945 में ही आपका क्या हुआ था, जो एफ ए ओ है, क्या है? फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन, FAO जिसे हम लोग कहते हैं, उसकी स्थापना हुई थी, जो कि कहां पर स्थित है? आपका रोम इटली में स्थित है। कहां पर? रोम इटली में स्थित है। रोम इटली में स्थित है। उन्नीस सौ छियासठ की यदि हम लोग बात करें तो यहां पर आप सभी लोगों को पता होगा ग्रीन रिवॉल्यूशन आया था। कब आया था? उन्नीस सौ छियासठ में ग्रीन रिवॉल्यूशन एक प्रोग्राम चलाया गया था, इसके तहत हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम, वो आपका मेनली कब चलाया गया था? वो आपका उन्नीस सौ छियासठ में ही चलाया गया था, जिसे हम लोग हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम के नाम से जानते हैं। और देखिए 1948 की यदि हम लोग बात करते हैं तो 1948 में आप लोग जानते होंगे डब्ल्यू एच ओ, आप सभी लोग जानते होंगे डब्ल्यू एच ओ के बारे में, जिसे हम लोग पूरा नाम जिसका क्या होता है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन होता है। क्या होता है? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन होता है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन होता है, जिसका जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पर स्थित है? वो आपका जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है। कहाँ पर? जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है, जिसकी स्थापना वर्ष 1948 यानी कि 1948 में इसे स्टैब्लिश किया गया था। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। 7 अप्रैल 1948 में, कब? 7 अप्रैल 1948 में इसे क्या किया गया था? स्टैब्लिश किया गया था। तो इसका जो राइट आंसर होगा, अब इतनी बातें आप लोग समझ गए होंगे। डब्ल्यूटीओ आपका उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ पैंतालीस में आपका F A O, F A O और उन्नीस सौ छियासठ में आपका हाई यील्डिंग वैरायटी प्रोग्राम और 1948 में आपका क्या चलाया गया, ये आपका डब्ल्यू एच ओ बना था। कौन सा डब्ल्यू एच ओ की स्थापना हुई थी? तो यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो क्या है? 1945। क्या है? 1945 इज द राइट आंसर. क्लियर है इतनी बात? ठीक है, हाँ, 1945 जिसका जो हेडक्वार्टर है वो कहां पर स्थित है? रोम इटली में स्थित है। कहां पर? रोम इटली में स्थित है। ठीक है, आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन जो पूछा गया, इसका जो है आप लोग हमें कमेंट सेक्शन में इसका राइट आंसर बताइएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा। देखिएगा क्वेश्चन पूछा गया हाइड्रोपोनिक्स इज।
हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है उसके बारे में यहाँ पर पूछा गया है, बताइएगा हाइड्रोपोनिक्स क्या होता है। ऑप्शन है आपके पास plant growth in liquid culture medium, या फिर plant growth in mineral deficient soil, या फिर सॉइल कंजर्वेशन, या फिर आपका plant growth under laboratory condition. तो यहाँ पर जो आपका हाइड्रोपोनिक्स है वो क्या कहलाता है? देखिए हाइड्रो का मतलब क्या होता है? जल होता है। हाइड्रो का मतलब जल कह सकते हैं, इंग्लिश में कहें तो हम लोग वाटर कह सकते हैं। क्या? वाटर। तो जब हम लोग किसी भी प्लांट को, किसी भी प्लांट को वाटर में ग्रो करते हैं, किसमें? इन लिक्विड कल्चर करते हैं। क्या करते हैं? लिक्विड कल्चर करते हैं, वह आपका क्या कहलाता है? हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है। क्या कहलाता है? हाइड्रोपोनिक्स कहलाता है। और ये जो आपकी हाइड्रोपोनिक्स होती है, हाइड्रोपोनिक्स के फादर किसे कहा जाता है इसके बारे में भी जान लीजिएगा। तो हाइड्रोपोनिक्स के जो फादर हैं वो आपके विलियम फ्रेडरिक जेरिक को कहा जाता है। लिख लीजिएगा, विलियम फ्रेडरिक जेरिक को कहा जाता है। किसे? विलियम फ्रेडरिक जेरिक को हाइड्रोपोनिक्स के फादर कहा जाता है। और ये जो आपके इंडिया में, इंडिया में आपके जो हाइड्रोपोनिक्स के फादर हैं वो आपके जॉन वुडवार्ड कह सकते हैं उन्हें हम लोग क्या, वो आपके जॉन वुडवार्ड कहे जाते हैं इंडिया में। यदि इंडिया की बात की जाए कि father of hydroponics in India, वो आपके जॉन वुडवार्ड कहे जाते हैं। और पूछा जाए इंडिया ना लगा हो और फिर पूछा जाए कि फादर ऑफ हाइड्रोपोनिक्स, तो आपको क्या लगाना है? तो आपको विलियम फ्रेडरिक जेरिक लगाना है। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा, आपने देखा होगा कि जब हम लोग क्या करते हैं, किसी भी प्लांट को किसमें ग्रो करते हैं, बिल्कुल राइट बिसु कुमार जॉन वुडवार्ड बता रहे हैं, बिल्कुल राइट आंसर है। आप सभी लोग क्लियर बोल रहे हैं, कोई ए बता रहा है, कोई एक बता रहा है, बिल्कुल क्लियर है। हाइड्रोपोनिक्स आपने देखा होगा जब हम लोग क्या करते हैं, जो वाटर होता है, वाटर वाटर में कुछ हम लोग एडेड न्यूट्रिएंट उसमें ऐड कर देते हैं, कुछ न्यूट्रिएंट को ऐड कर दिया जाता है, उसी में कुछ आपके ऐसे पदार्थ डाल दिए जाते हैं, कुछ केमिकल्स डाल दिए जाते हैं, ताकि जो आपके प्लांट होते हैं उनको एक सुटेबल मात्रा में क्या मिल सके, न्यूट्रिएंट मिल सके। ठीक है, तो जब इनको न्यूट्रिएंट मिलता रहता है, आवश्यक नहीं है, इसीलिए इसे हम लोग भूमि रहित खेती के नाम से भी जानते हैं। किसे? भूमि रहित खेती। यहाँ पर लैंड की आवश्यकता नहीं होती है, किसी भी एक तरीके से कह सकते हैं कि उसमें विदाउट सॉइल हम लोग खेती करते हैं। सॉइल में हम लोग क्यों ग्रो करते हैं? ताकि सॉइल में पाए जाने वाले जो न्यूट्रिएंट और आपके जो खनिज लवण यानी कि मिनरल्स होते हैं उनका अपटेक करता है, और जब अपटेक होता है।
तब वो आपके ग्रो करते हैं। अब वही जो हम लोग क्या कर देते हैं, वही आपके न्यूट्रिएंट और जो मिनरल्स होते हैं उनको हम लोग कहाँ पर डाल देते हैं, आपके जल में, वाटर में डाल देते हैं, जिससे क्या होता है, जिससे आपका पौधा ग्रो करता रहता है। क्या ग्रो करता रहता है, ठीक है, क्लियर है। तो यहां पर आपका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा, option A is the right answer. क्या होगा, option A is the right answer. Plant growth in liquid culture medium, किसमें, लिक्विड कल्चर मीडियम में जब आपका प्लांट ग्रोथ करता है तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, हाइड्रोपोनिक्स कहते हैं। क्या कहते हैं, हाइड्रोपोनिक्स कहते। ठीक है, क्लियर है। Plant growth under laboratory condition, laboratory condition में जब हम लोग प्लांट को ग्रो करते हैं तो वो आपका क्या कहलाता है, बायोटेक्नोलॉजी कहलाता है। उसमें हम लोग क्या करते हैं, जो आपकी बायोटेक्नोलॉजी होती है उसके अंतर्गत हम लोग एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट में प्लांट को ग्रो करते हैं, जहां पर किसी भी प्रकार का कोई कंटामिनेशन नहीं होता है, वहां पर हम लोग इनको क्या करते हैं, ग्रो करते हैं। अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया, इसके बारे में सभी लोग आंसर टाइप कीजिएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर क्या होगा, सभी लोग आंसर टाइप कीजिएगा कि the Indian born scientist who was awarded the Nobel Prize for gene synthesis. Gene synthesis के लिए उन्हें क्या मिला था, नोबेल प्राइज दिया गया था। वो आपके कौन से साइंटिस्ट हैं जो कि इंडिया में जन्मे थे, यानी कि इंडियन बॉर्न है। ठीक है, देखिए आपके वो मेंडल हैं या फिर क्रिक जिसे हम लोग कह सकते हैं वाटसन एंड क्रिक, या फिर आपके वाटसन हैं, या फिर आपके हरगोविंद खुराना है। तो जल्द से जल्द राइट आंसर दीजिएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा। चांदनी रानी जी फोर बता रही हैं, यानी कि हरगोविंद खुराना। जल्द से जल्द सभी लोग आंसर टाइप कीजिएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा। Chandni triplet of codon, triplet of codon जो है आपकी कोडॉन जो होता है वो ट्रिपलेट नेचर का होता है। इस बात को तो जॉर्ज गैमो नामक वैज्ञानिक ने बताया था। क्या बताना चाह रही हैं कि triplet of codon, triplet of codon का मतलब होता है कि जो कोडॉन है वो आपकी उसमें क्या पाए जाते हैं, थ्री न्यूक्लियोटाइड पाए जाते हैं। तो इस बात को तो जॉर्ज गैमो नामक वैज्ञानिक ने बताया था, ये बात तो यहाँ पर कहीं है ही नहीं। यदि आप इस बात को पूछना चाह रही हैं किसने दिया था, तो ये आपके जॉर्ज गैमो नामक वैज्ञानिक ने इसके बारे में बताया था। ठीक है, क्लियर है। हाँ, आगे देखिएगा, यहां पर जो आपका पूछा गया Indian born scientist who was awarded the Nobel Prize of gene synthesis, gene synthesis के लिए जिन्हें नोबेल प्राइज से सम्मानित किया गया वो आपके व्यक्ति कौन थे, मेंडल, क्रिक, वाटसन या फिर आपके हरगोविंद खुराना। तो देखिए मेंडल के बारे में आपको पता होगा, जो आपके क्या कहे जाते हैं, जेनेटिक्स के फादर कहे जाते हैं। क्या कहे जाते हैं, जेनेटिक्स के फादर कहे जाते हैं। ठीक है, अच्छा, और इसके बाद इन्होंने आपके दो लॉ दिए थे, एक आपका लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कहा जाता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन कहते हैं, और दूसरा जो आपका लॉ है उसे हम लोग लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट के नाम से जानते हैं। किसके नाम से, इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट के नाम से जानते हैं। और उसके अलावा एक इनका जो तीसरा नियम है, एक्चुअली वो नियम नहीं है, वो इनका क्या है, वो इनका आ, कह सकते हैं पोस्टुलेट कह सकते हैं, जिसे हम लोग लॉ ऑफ डोमिनेंस के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? लॉ ऑफ डोमिनेंस के नाम से जानते हैं। तो ये आपके दो नियम थे और तीसरा जो आपका पोस्टुलेट था ये किसने दिए थे? अच्छा, ये तो आपके फादर ऑफ जेनेटिक्स हो गए। यदि पूछा जाए कि फादर ऑफ मॉडर्न जेनेटिक्स तो किसे कहा जाता है? मॉडर्न जेनेटिक्स आपके बेटसन को कहा जाता है। और हम आपको बता दें बेटसन ने ही सन 1905 ईस्वी में जेनेटिक्स टर्म को क्वाइंड किया था। पूछा जाए कि जेनेटिक्स टर्म किसने दिया तो बेटसन नामक वैज्ञानिक ने दिया। कब दिया? 1905 ईस्वी में दिया। मॉडर्न जेनेटिक्स के फादर किसे कहा जाता है तो बेटसन को कहा जाता है। फादर ऑफ जेनेटिक्स किसे कहा जाता है तो आपके ग्रेगर जॉन मेंडल या फिर जी जे मेंडल को कहा जाता है। ठीक है, क्लियर है इतनी बात। अब हम लोग जो जीन की बात कर रहे हैं, इसी जीन को जो जीन सिंथेसिस है, इसे जब मेंडल के समय की यदि बात की जाए, यानी कि मेंडेलियन एरा की जब बात की जाए, तो इसे मेंडल ने जान ही नहीं पाया था कि जीन क्या होता है, इसीलिए इन्होंने क्या नाम दिया था, इसे फैक्टर नाम दिया। क्या नाम दिया? फैक्टर। इसे ये क्या कहते थे? फैक्टर कहते थे। ठीक है, और हम आपको एक बात बताएं कि जो आपकी जीन है, ये सिंथेसिस करने का मतलब है जो आपकी जीन सबसे छोटी इकाई होती है, इसे आज तक किसी भी वैज्ञानिक ने सिर्फ देख नहीं पाया, यानी कि इसे ऑब्जर्व नहीं कर पाया। एक ऐसी हाइपोथेसिस है कि हाँ जीन जैसी कोई संरचना होती है जो कि जिसके द्वारा करेक्टर्स को कंट्रोल किया जाता है। क्या? करेक्टर्स को कंट्रोल किया जाता है। ठीक है, अच्छा अब देखिए वाटसन और क्रिक के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये आपके डबल हेलिक्स मॉडल दिया था इन्होंने। हरगोविंद खुराना जिन्होंने पहली बार जीन सिंथेसिस किया था, कैसे? आर्टिफिशियल जीन सिंथेसिस किया था किसने? डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने। किसने किया था? डॉक्टर हरगोविंद खुराना ने किया था। और हम आपको एक बात बता दें कि देखिए पूछा जाता है, ये तो जीन हो गया, पूछा जाता है कि डीएनए को पहली बार किसने बनाया था आर्टिफिशियली? आर्टिफिशियल डीएनए को, डीएनए का सिंथेसाइजेशन किसने किया था? तो वो आपके वैज्ञानिक थे कॉर्नबर्ग। क्या नाम था उनका? कॉर्नबर्ग। और आरएनए की यदि बात की जाए कि आरएनए को पहली बार किसने आर्टिफिशियली सिंथेसिस किया था, तो वो किया था आपके एस ओकावा नामक वैज्ञानिक ने। किसने? एस ओकावा नामक वैज्ञानिक ने उसका सिंथेसाइजेशन किया था, आर्टिफिशियली सिंथेसाइजेशन किया था डीएनए और आरएनए का और आपके जीन का। तीनों को आपको एक साथ याद रखना है। जीन आपके डॉक्टर हरगोविंद खुराना, डीएनए आपके कॉर्नबर्ग और आरएनए एस ओकावा ने किया था। ठीक है, क्लियर है। तो यहां पर आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो क्या होगा? Hargobind Khorana is the right answer. सभी लोग बिल्कुल क्लियर हैं जी।
सभी लोग फोर फोर बता रहे हैं, बिल्कुल राइट है। देखिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, और देखिए क्वेश्चन क्या पूछा गया, when to irrigate wheat after sowing if only one irrigation water is available। यानी कि जो आपकी व्हीट क्रॉप होती है उस व्हीट क्रॉप में यदि सिर्फ और सिर्फ एक ही सिंचाई उपलब्ध है, वैसे तो आपकी पांच से छह सिंचाइयां हम लोग छह इरिगेशन करते हैं, यदि उपलब्ध है आपके पास सिर्फ एक सिंचाई तो हम लोग किस पर करेंगे, यानी कि तो हम लोग किस स्टेज पर सिंचाई करते हैं, इरिगेशन करते हैं। तो आपके ऑप्शंस दिए गए twenty to twenty five days, forty to forty five days, sixty to seventy days या फिर आपके वन टेन टू one fifteen days. देखिए यदि बात करते हैं इरिगेशन की, तो व्हीट की इरिगेशन की यदि हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहली जो आपकी होती है उसे हम लोग याद करने के लिए आप लोग एक टर्म याद रखिएगा, कट लफ मडी। क्या? कट लफ मडी, इस प्रकार से आप लोग याद रख सकते हैं। ऐसे लिखना है, पहला पहली जो आपकी सिंचाई होती है, का से मतलब हो गया क्या, crown root initiation, crown root initiation. और इनिशिएशन का मतलब क्या होता है, क्राउन रूट इनिशिएशन को हिंदी में कहते हैं शिखर तथा जड़ बनते समय। अब इसे हम लोग शिखर क्यों कहते हैं, शिखर क्यों कहते हैं, क्योंकि इसे क्राउन क्यों कहा जाता है, क्योंकि देखा होगा जो आपकी रानी विक्टोरिया है उनका कुछ जो इस प्रकार का क्या होता है, इस प्रकार का उनका क्या होता है, इस प्रकार का उनका मुकुट होता है, क्राउन जिसे हम लोग कहते हैं। इसी प्रकार की उन्हीं के मुकुट के आकार की, क्राउन के आकार की ही क्या बनती हैं, जड़ों का फॉर्मेशन होता है, उसमें शिखर बनते हैं। किसके आकार के जो जड़ें होती हैं वो इसी प्रकार की बनती हैं, यही आकार होता है, इसीलिए इन्हें क्या कहा गया, क्राउन रूट कहा गया। क्या कहा गया, क्राउन रूट। तो शिखर जड़, जड़ बनते समय दूसरी हम लोग करते हैं टिलरिंग स्टेज पर। कब करते हैं, टिलरिंग स्टेज पर करते हैं। और तीसरी हम लोग करते हैं लेट ज्वाइंटिंग पर, लेट ज्वाइंटिंग क्या कहते हैं, लेट ज्वाइंटिंग। और चौथी जो आपकी आती है उसे हम लोग कहते हैं फ्लावरिंग स्टेज, फ्लावरिंग स्टेज। और पांचवी जो आती है उसे हम लोग कहते हैं कर, करते हैं मिल्किंग स्टेज पर। और छठवीं जो है वो आपकी आती है डफ स्टेज, या फिर कह सकते हैं हिंदी में दाना सख्त होते समय। जब दाना सख्त होता है तब हम लोग छठवीं सिंचाई करते हैं आवश्यकता पड़ने पर। और ये कब की जाती है इसे भी याद रख लेना। पहली करते हैं हम लोग 20 से 25 दिन पर, या फिर 21 से 25 दिन कहीं लिखा होता है। दूसरी हम लोग करते हैं 40 से 45 दिन पर। तीसरी हम लोग करते हैं 60 से 65 दिन पर। चौथी हम लोग करते हैं 80 से पचासी दिन पर। और पांचवी करते हैं 101 से या 100 से लेकर के 105 दिन पर। और छठवीं करते हैं 100 आवश्यकता पड़ने पर 120 से 125 दिन। ये आपकी क्या होती है, ये आपकी छह सिंचाइयां होती हैं। तो क्राउन रूट इनिशिएशन जो है वो आपकी पहली ऐसी सिंचाई होती है जब आपके पास सिर्फ एक ही सिंचाई उपलब्ध है, तब हम सिर्फ और सिर्फ आपकी 20 से 25 दिन पर क्राउन रूट इनिशिएशन को ही करते हैं। पहली सिंचाई हम लोग दे देते हैं, फिर उसके बाद हम लोग कोई सिंचाई नहीं देते हैं। ऐसी कंडीशन यदि होती है तो हम लोग उसमें शिखर तथा जड़ बनते समय पहली सिंचाई दे देते हैं। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? 20 से 25 दिन। क्या होगा? 20 से 25 दिन। ठीक है, क्लियर है? सभी लोग C R I, C R I, C R I बता रहे हैं, बिल्कुल क्लियर है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन पूछा गया, during mitosis the centromere divides at. Mitosis में जब सेंट्रोमियर डिवाइड होते हैं वह स्टेज कौन सी होती है? सेंट्रोमियर डिवाइड होते हैं वह स्टेज आपकी कौन सी कहलाती है? प्रोफेज, मेटाफेज, एनाफेज या फिर आपकी टीलोफेज। देखिए याद रखने के लिए हम लोग इसे याद कैसे रखते हैं? पी मैट से हम लोग याद रख सकते हैं। पी मैट कह सकते हैं, पी मतलब प्रोफेज, एम मतलब मेटाफेज, ए मतलब एनाफेज और टी मतलब टीलोफेज। ये इसका सीक्वेंस होता है याद रखने का। ठीक है, प्रोफेज में आपका होता क्या है मेनली, देखिए माइटोसिस की बात की गई है और जो माइटोसिस होता है वो हमेशा सोमेटिक सेल्स में होता है। किसमें होता है? सोमेटिक सेल्स में होता है। अब बोले सोमेटिक सेल्स क्या होती हैं? सोमेटिक सेल्स वह सेल्स होती हैं रिप्रोडक्टिव सेल्स को छोड़कर, यानी कि कह सकते, अब बोले रिप्रोडक्टिव सेल्स क्या होती हैं तो कह सकते हैं कि जो आपका मेल और फीमेल पार्ट होता है। अब बोले मेल और फीमेल पार्ट, तो जो एंथर है वो आपका मेल पार्ट होता है, या पॉलन कह सकते हैं वो भी आपका मेल पार्ट होता है, दोनों बातें समान होती हैं। ठीक है, और यदि फीमेल पार्ट की बात की जाए तो वो आपकी ओवरी हो सकती है या फिर कह सकते हैं ओवम। ये क्या होता है? ये क्या होता है? ये आपका मेल पार्ट होता है। तो इन दोनों को छोड़कर, यानी कि जो आपका एक प्लांट होता है, इन प्लांट में आपकी पत्तियां होती हैं, पत्तियां होती हैं, स्टेम होता है और आपकी रूट होती है। देखिए रूट, स्टेम और लीफ ये प्लांट के परमानेंट पार्ट होते हैं। कैसे कहे जाते हैं? ये प्लांट के परमानेंट पार्ट कहे जाते हैं। ठीक है, और जो आपके एंथर होते हैं यानी कि फ्लावर कह सकते हैं, फ्लावर और फ्रूट बनते तो उसी से हैं, तो फ्लावर और फ्रूट जो होते हैं ये आपके टेम्पररी पार्ट कहे जाते हैं किसी भी प्लांट के। क्या कहे जाते हैं? टेम्पररी प्लांट कहे जाते हैं। जब फ्लावर आता है तभी तो उसमें फ्रूट बनते हैं। तो यहाँ पर जो सोमेटिक सेल्स होती हैं वो आपकी लीफ होती है, स्टेम होता है और रूट होता है। बाकी जो आपके एंथर और कह सकते हैं आपका जो गाइनोशियम वाला पोर्शन होता है वो आपके कैसे, उनमें क्या होता है? रिप्रोडक्टिव यानी कि मियोसिस होता है। उसमें क्या होता है? वो आपका मियोसिस होता है, उसमें सोमेटिक सेल डिवीजन नहीं होता है। ठीक है, इतनी बात क्लियर है। अब देखिएगा आगे समझिएगा, पूछा गया जब सेंट्रोमियर डिवाइड होता है माइटोसिस में, तो वह कौन सी कौन सी स्टेज होती है? देखिए प्रोफेज में क्या होता है, जैसे मान लीजिएगा ये आपका न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस में प्रोफेज कब होती है? जब आपके कुछ इस प्रकार की संरचना बनी हुई होती है, ये आपका प्रोफेज होता है। मेटाफेज में यहाँ पर स्पिंडल फाइबर्स होते हैं, स्पिंडल फाइबर्स होते हैं वो थोड़े से कैसे होने लगते हैं, आपके एपियर नहीं होते हैं, यानी कि वो दिखाई देना बंद हो जाते हैं। मेटाफेज में क्या होता है, मेटाफेज में ये आपकी जो बीच में मेटाफेजिक प्लेट होती है, यहां पर आपके क्रोमोसोम आकर के कैसे हो जाते हैं, क्रोमोसोम आप आकर के एकत्रित हो जाते हैं, किस पर, मेटाफेजिक प्लेट पर। अब जब आपका एनाफेज आता है तो एनाफेज में ही आपका क्या होता है, जो सेंट्रोमियर होता है वो यहाँ पर स्पिंडल से क्या करता है, अपोजिट पोल में जो सेंट्रोमियर है वो डिवाइड होने लगता है और ये मेटाफेजिक प्लेट से दूर जाने लगते हैं, एक दूसरे से अपोजिट हो जाते हैं। हमेशा याद रखना, यहाँ पर हम आपको एक बात बता देते हैं कि जो आपका सेंट्रोमियर होता है या क्रोमोसोम होता है, एनाफेज स्टेट में, एनाफेज स्टेज में ही ये बात को निश्चित करता है कि जो आने वाली प्रोजनी है वो आपकी डिप्लॉयड होगी या ट्रिप्लॉयड होगी या टेट्राप्लॉयड होगी या फिर आपकी पेंटाप्लॉयड होगी। ये एनाफेज ही डिसाइड करता है। कैसे करता है इस बात को भी थोड़ा समझिएगा कि जैसे मान लीजिएगा आपने देखा होगा जैसे ट्रिप्लॉयड होता है, जैसे बनाना होता है वो आपका क्या होता है, ऑटो ट्रिप्लॉयड होता है। अब ऑटो ट्रिप्लॉयड का मतलब क्या हुआ, जब कोई भी आपका प्लांट एनाफेज स्टेज में उनका क्या होता है, सिमिलरली समान इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन होता है। जब इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन होता है, मान लीजिएगा यदि किसी में 21 गुणसूत्र पाए जा रहे हैं, यानी कि 21 क्रोमोसोम पाए जा रहे हैं, क्या 21 क्रोमोसोम पाए जा रहे हैं। अब ये 21 क्रोमोसोम जो है, अब एनाफेज में इनका इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा बताइए। इक्वली डिस्ट्रीब्यूशन यानी कि साढ़े दस, साढ़े दस, ten point five, ten point five ऐसे गुणसूत्र तो आपने किसी में सुने नहीं होंगे। एग्जैक्टली नंबर होता है, पॉइंट में कभी भी गुणसूत्र नहीं पाए जाते हैं। इस वजह से यानी कि या तो इनमें होगा सात या इक्कीस, seven into three is equal to twenty one, तो आपके क्या ये ट्रिप्लॉयड हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ट्रिप्लॉयड हो जाएगा। और ये तो संभव है लेकिन डिप्लॉयड बनना संभव नहीं है। ऐसी कंडीशन में ही एनाफेज में ही ये बात डिस्कस होती है, ये बात निश्चित होती है कि अगली पीढ़ी में जो आपका जाने वाला जो प्लॉइडी लेवल है वो आपका डिप्लॉयड होगा या ट्रिप्लॉयड होगा या टेट्राप्लॉयड होगा या आपका पेंटाप्लॉयड होगा। ये बात आपकी यही निश्चित करता है। तो यहां पर फिर उसके बाद आपका टीलोफेज में क्या हो जाता है, टीलोफेज में आपका यहां पर जो इस प्रकार के दो क्या बन जाते हैं, न्यूक्लियस बन जाते हैं। आपकी यहां पर कैरियोकाइनेसिस होता है, कैरियोकाइनेसिस मतलब न्यूक्लियस का विभाजन होता है, और फिर उसके बाद आपका क्या होता है, साइटोप्लाज्म का विभाजन भी होता।
है, क्लियर है? आगे बढ़ा जाए, आगे देखिएगा यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा? Anaphase is the right answer. क्या होगा? Anaphase is the right answer. इतनी बात क्लियर है, यहां तक आपको चीजें समझ में आ गई ठीक है। आगे देखिएगा, यहाँ पर देखिए ये आपके लिए आ, कुछ संरचना लगाई है, एक छोटा सा चित्रहार कह सकते हैं। देखिए एनाफेज, ये आपकी क्या है? ये आपकी मेटाफेजिक प्लेट है। ये आपकी क्या है? ये आपकी मेटाफेजिक प्लेट है, ठीक है। पहले ये यहाँ पर प्रेजेंट थे, अब ये यहाँ पर स्पिंडल फाइबर्स हैं, ठीक है, ये आपके स्पिंडल फाइबर्स हैं। ये आपस में क्या करते हैं, इनको देखिए, ये ये बीच वाला जो पोर्शन होता है यहाँ पर, ये इनको सेंट्रोमियर से ये अटैच्ड रहते हैं। क्या रहते हैं? सेंट्रोमियर से अटैच्ड रहते हैं। और जब ये अटैच होते हैं तो जो स्पिंडल फाइबर होता है ये इनको अपने तरफ क्या करता है? आकर्षित करता है, इनको अपनी तरफ खींचता है। जब अपनी तरफ खींचता है तो ये जो है आपके सेंट्रियोल की तरफ क्या करते हैं? मूवमेंट करते हैं, ठीक है। तो ये जो आपका चीज होती है, यही आपकी जो प्रोसेस है ये एनाफेज में दिखाई देती है। कहां पर? एनाफेज में हमें ऐसी कुछ प्रोसेस दिखाई देती है। क्लियर है? ऐसी कुछ प्रोसेस हमें एनाफेज में दिखाई देती है। क्लियर है? तो यहां पर आपका जो सेंट्रोमियर होता है वो एनाफेज में दिखाई देता है। क्लियर है? इतनी बात क्लियर है? आगे बढ़ा जाए, आगे देखिए, आगे देखते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन पूछा गया पिक्चर प्लांट is. देखिए पिक्चर प्लांट क्या होता है? यदि पिक्चर प्लांट की बात करते हैं तो देखिएगा आपके ऑप्शन दिए गए पैरासिटिक, सिम्बायोंट, ऑटोट्रॉफिक या फिर आपका इंसेक्टिवोरस। देखिए पिक्चर प्लांट की यदि हम लोग बात करते हैं तो सबसे पहले हम आपको एक चीज दिखा देते हैं। ये देखिए, ये आपका क्या है? पिक्चर प्लांट है, जैसा कि आपको दिख रहा होगा। आप लोगों ने एक प्लांट सुना होगा जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे हम लोग बिल्कुल चांदनी रानी जी इंसेक्टिवोरस बता रही हैं, बिल्कुल क्लियर है, पहले समझने का थोड़ा सा प्रयास करिएगा। आपने एक देखा होगा निपेंथीज, जिसे हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं? निपेंथीज का घटपर्णी, आप लोगों ने पढ़ा होगा, बॉटनी में पढ़ाया जाता है निपेंथीज का घटपर्णी। उसमें देखिए घट जैसे, ये निपेंथीज का प्लांट है, इंसेक्टिवोरस होता है, उसमें कुछ इस प्रकार की संरचना हमें दिखाई देती है। ये निपेंथीज है, घट घट जैसी संरचना होती है, ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। देखिए कल से आप लोगों को ये जो क्वेश्चन है आपको बाईलैंग्वेज प्रोवाइड कराए जाएंगे, ठीक है। इनको जो है आपको हिंदी में भी इनको ट्रांसलेट करके दिया जाएगा, हिंदी में भी क्वेश्चन आपको दिए जाएंगे, ठीक है, क्लियर है। इसे समझिएगा क्या बताया गया। निपेंथीज, निपेंथीज की यदि हम लोग बात करते हैं तो निपेंथीज का घटपर्णी ये क्या करता है, इसमें घट जैसी संरचना होती है, घड़े जैसी संरचना होती है।
इस प्रकार की। जैसे ही इंसेक्ट को ये अट्रैक्ट करता है, इंसेक्ट इसके ऊपर ऊपर बैठता है, ये जो आपको संरचना दिखाई दे रही होगी ये वाली, ये उसको इस प्रकार से क्या कर लेता है, बंद कर लेता है, उसको वहीं पर क्लोज कर लेता है। और जब ये क्लोज करता है फिर क्या होता है, जब ये क्लोज करता है तो फिर यहीं पर जो इंसेक्ट है वो बंद हो जाता है, बाहर नहीं निकल पाता है। और इंसेक्ट का जो भी उसका उसमें पाए जाने वाले जो भी आपके न्यूट्रिएंट मिनरल्स होते हैं उन सभी को वो क्या कर देता है, उसका जो कह सकते हैं एक तरीके से साइटोप्लाज्म या सेल सेप कह सकते हैं, उसको ये क्या कर लेता है, चूस लेता है। उस सेल सेप को ये क्या कर लेता है, सक कर लेता है। क्या कर लेता है, सक कर लेता है। ठीक है, तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, इंसेक्टिवोरस। जो पिक्चर प्लांट होता है वो आपका कैसा होता है, इंसेक्टिवोरस होता है, पैरासिटिक नहीं होता है। पैरासिटिक का मतलब होता है कि जब कोई प्लांट किसी दूसरे प्लांट पर रह करके आपका क्या करता है, वहां से सेल सेप करता है या फिर उसके ऊपर अपना लाइफ साइकिल को व्यतीत करता है, वो आपका पैरासिटिक प्लांट कहलाता है। पैरासिटिक प्लांट आपके कई प्रकार के होते हैं, जैसे आपका एक तो कस्कोटा होता है, दूसरा आपका स्ट्राइगा होता है, तीसरा आपका ओरोबेंकी होता है और चौथा आपका लोरेंथस होता है। ठीक है, ये आपके पैरासिटिक प्लांट होते हैं। सिम्बायोंट का मतलब होता है सहजीवी, क्या, सहजीविता जिसे हम लोग कह सकते हैं, इसे हम लोग क्या कहते हैं, जो सिम्बायोंट होता है सहजीविता, मतलब जिसके ऊपर रह रहे हैं उसे भी फायदा है और आपको भी उससे फायदा है, वही आपके सिम्बायोंट कहलाते हैं। ऑटोट्रॉफिक मतलब सभी प्लांट जो कि अपना भोजन स्वयं बना लेते हैं वो आपके ऑटोट्रॉफिक कहलाते हैं। इंसेक्टिवोरस, इंसेक्ट को खाने वाले प्लांट आपके कैसे होते हैं, इंसेक्टिवोरस कहलाते हैं, जिसमें आपका पिक्चर प्लांट या फिर कह सकते हैं निपेंथीज भी कह सकते हैं। ये आपके कुछ ऐसे प्लांट होते हैं जो कि इंसेक्ट को क्या करते हैं, इंसेक्ट को ईट करते हैं। ठीक है, इंसेक्ट को अपना भोजन बनाते हैं। ठीक है, क्लियर है, इतनी बात क्लियर है तो आगे बढ़ा जाए। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या बताया गया। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि the protective sheath that covers the young shoot of the embryo in plants of the family Gramineae is called as, उसे हम लोग क्या कहते हैं, ग्रेमिनी फैमिली में, किसमें, ग्रेमिनी फैमिली में जो आपके प्लांट होते हैं उसमें जो आपका एम्ब्रियो पाया जाता है, वहां पर young shoot of the embryo, embryo से निकलने वाला जो यंग सूट होता है वहां से उसको कवर किए होता है एक प्रोटेक्टिव सीथ, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, ये जो प्रोटेक्टिव सीथ होता है इसे हम लोग क्या कहते हैं, वही बात पूछी गई है। ऑप्शन दिए गए एंडोस्पर्म, कोलियोपटाइल, प्रोटोप्लास्ट या फिर आपका कोलियोराइजा। देखिए समझने का प्रयास करिएगा, एंडोस्पर्म क्या होता है, बीज होता है इस प्रकार का, इस बीज में कुछ ऐसी संरचना आपको दिखाई देती है सिल्क जैसी, जैसे ग्रेमिनी कुल की बात कर रहे हैं, ग्रेमिनी फैमिली की ही बात कर रहे हैं, उसमें आपको कुछ ऐसी सिल्क जैसी संरचना दिखाई देती है, सिर्फ उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एम्ब्रियो कहते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एम्ब्रियो कहते हैं। और बाकी का जो पोर्शन होता है इसे हम लोग एंडोस्पर्म कहते हैं। क्या कहते हैं, इसे हम लोग एंडो स्पर्म कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अब देखिए प्रोटोप्लास्ट के बारे में हम लोग बात करते हैं तो ऐसी कोई भी आपकी प्लांट सेल या एनिमल सेल्स हो सकती है जिस जो कि विदाउट सेल वॉल हो। कौन सी? Without cell wall. Animal cells नहीं कह सकते, उसे हम लोग फंगल सेल्स कह सकते हैं या फिर आपकी प्लांट सेल कह सकते हैं, जो कि विदाउट सेल वॉल होती है। कैसी? जिसमें कोशिका भित्ति नहीं पाई जा सकती या फिर कोशिका भित्ति को किसी भी केमिकल या फिर मैकेनिकल एपरेटस के द्वारा हमने उसे रिमूव, कंप्लीटली रिमूव कर दिया हो या फिर पार्शियली रिमूव कर दिया हो, उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग प्रोटोप्लास्ट कहते हैं। क्या कहते हैं? प्रोटोप्लास्ट कहा जाता है। सुधीर रेड्डी जी कोलियोपटाइल बता रहे हैं, राकेश मंडल जी कोलियोपटाइल बता रहे हैं, बिल्कुल क्लियर है। यहाँ पर देखिएगा आपका जो राइट आंसर होने वाला है वो क्या होगा? जो राइट आंसर होगा वो आपका होगा कोलियोपटाइल। देखिए कोलियोपटाइल आपको दिखाई दे, दिखा देते हैं हम लोग, जैसे कि ये आपका सीड दिख रहा है, ये आपका सीड है, किसका है? ग्रेमनिकुल यानी कि व्हीट का सीड आपको दिख रहा होगा। ये जो व्हीट का सीड है, यहाँ पर आपको कुछ देखिए सीड है, ये आपकी रूट हो गई, यहाँ पर ये सूट निकला था जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जो आपका प्लूम्यूल बनाता है, जो आपका प्लूम्यूल होता है वहीं से तो सूट बनता है। तो जो सूट है ये देखिए कोलियोपटाइल, ऐसी संरचना जो प्लूम्यूल के ऊपर, सूट के ऊपर हमें दिखाई दे रही है, वो आपकी क्या कहलाती है? जो आउटर कवरिंग होती है उसे हम लोग क्या कहते हैं? कोलियोपटाइल कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम लोग? कोलियोपटाइल कहते हैं। और यदि बात की जाए कोलियोराइजा की, तो इसे हम लोग जो रूट के ऊपर आउटर कवरिंग होती है, रूट के ऊपर जो आपकी आउटर कवरिंग होती है, कैसी आउटर कवरिंग या रूट सीथ कह सकते हैं, क्या कह सकते हैं? रूट सीथ कह सकते हैं। जो रूट के ऊपर आउटर कवरिंग होती है उसे हम लोग कोलियोराइजा कहते हैं। क्या कहते हैं उसे हम लोग? कोलियोराइजा कहते हैं। तो इतनी बात समझ लीजिएगा कि जो प्लूम्यूल के आउटर कवरिंग होती है उसे हम लोग कोलियोपटाइल और कोलियोराइजा रूट में होती है। याद रखने के लिए हम आपको बता दें कैसे याद रखिएगा, कोलियोपटाइल मतलब प्लूम्यूल, इसमें भी पी आता है और आपका प्लूम्यूल में भी पी आता है। और राइजा की बात की जाए तो कोलियोराइजा, इसमें भी आपका आर आता है और रूट में भी आपका आर आता है। इस प्रकार से आप लोग इसे याद रख सकते हैं। क्या कर सकते हैं? इस प्रकार से आप लोग इसे याद रख सकते हैं। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? यहां तक, यहां तक आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। ठीक है, क्लियर है। आगे बढ़ा जाए, अगला क्वेश्चन पूछा गया कि Apis dorsata is also known as, जो आपकी एपिस डोर्साटा होती है उसे हम लोग किसके नाम से जानते हैं? देखिए लिटिल बी आप सभी लोग जानते होंगे, जो आपकी लिटिल बी होती है उसे हम लोग एपिस फ्लोरिया की, एपिस फ्लोरिया कहते हैं। इंडियन बी जिसका scientific name Apis cerana indica होता है, क्या होता है? एपिस सेराना इंडिका होता है। यूरोपियन भी जिसका साइंटिफिक नेम एपिस मेलीफेरा होता है, क्या होता है? एपिस मेलीफेरा होता है। और रॉक भी जिसे हम लोग एपिस डोरसाटा के नाम से जानते हैं। किसके नाम से? एपिस डोरसाटा के नाम से जानते हैं। उसी को क्या कहा जाता है? रॉक भी कहा जाता है, जो कि रॉयल जेली को क्या करती है? रॉयल जेली फ़ीड करती, क्या करती है? रॉयल जेली फ़ीड करती। ठीक है, क्लियर है? सभी लोग rock bee rock bee rock bee बता रहे हैं, बिल्कुल क्लियर है। यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होने वाला है वो क्या होगा? जो आपका राइट आंसर होगा वो होगा आपका रॉक। क्या होगा? रॉक बी। ठीक है, आगे देखिएगा, अगला क्वेश्चन पूछा गया optimum pH for nitrification process. Nitrification process के लिए जो आपकी ऑप्टिमम पीएच होता है वो क्या होता है? प्लीज एक बार सेशन को शेयर करिएगा, बहुत कम लोग हो रहे हैं, मज़ा थोड़ा सा कम आ रहा है। प्लीज़ एक बार सेशन को शेयर करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को जोड़िएगा, तब थोड़ा सा यहाँ पर आनंद आने वाला है। ठीक है, हाँ, आगे देखिए, optimum pH for nitrification process की यदि हम लोग बात करते हैं तो नाइट्रिफिकेशन जो प्रोसेस होती है उसके लिए नाइट, उसके लिए जो ऑप्टिमम पीएच होता है नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस में क्या होता है, जो आपका ये आपकी जो प्रोसेस होती है इसे हम लोग माइक्रोबियल प्रोसेस भी कहते हैं, माइक्रोबियल, माइक्रोबियल ऑक्सीडेशन कह सकते हैं, माइक्रोबियल ऑक्सीडेशन प्रोसेस। क्या माइक्रोबियल ऑक्सीडेशन प्रोसेस कह सकते हैं, या ये आपकी बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन प्रोसेस भी हो सकती है, इसे हम लोग बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन प्रोसेस भी कह सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पर होता क्या है, आपके बैक्टीरिया कार्य करते हैं। जैसे यहाँ पर आपकी जो नाइट्रोजन होती है वो, या फिर कह सकते हैं जो वायुमंडल में पाई जाने वाली जो अमोनिया है वो अमोनिया से क्या बनाता है, अमोनिया से आपका नाइट्राइट बनता है और नाइट्राइट से आपका नाइट्रेट बनता है। बस इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, इसी प्रोसेस को नाइट्रिफिकेशन कहते हैं। यहाँ पर जो आपके बैक्टीरिया होते हैं वो यहाँ पर आपके बैक्टीरिया कार्य करते हैं नाइट्रोसोमोनास और आपका नाइट्रो सोलोबस, नाइट्रोसोलोबस और उसके अलावा नाइट्रोविब्रियो, नाइट्रोविब्रियो और अगला आता है आपको नाइट, आपका नाइट्रोस्पाइरा। क्या आता है? नाइट्रोस्पाइरा। तो यहाँ पर नाइट्रोसोमोनास, नाइट्रोसोलोबस, नाइट्रोविब्रियो और नाइट्रोस्पाइरा नामक ये बैक्टीरिया, ये बैक्टीरिया कार्य करते हैं। इसके बाद नाइट्रेट से नाइट्रेट, नाइट्राइट से नाइट्रेट की बात करते हैं तो यहाँ पर आपका जो बैक्टीरिया आता है उसे हम लोग कहते हैं नाइट्रोबैक्टर। ये बैक्टीरिया कार्य करते हैं। तो देखिए नाइट्रे अमोनिकल से, अमोनिकल फॉर्म से नाइट्राइट बनता है, नाइट्राइट से नाइट्रेट बनता है। इसी प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं, नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस कहते हैं। क्या कहते हैं? नाइट्रिफिकेशन प्रोसेस कहते हैं। और इसके यदि पीएच की बात की जाए तो इसके लिए जो पीएच मान होता है वो आपका 8.5 सुटेबल पीएच मान होता है। क्या होता है? 8.5 सुटेबल पीएच मान होता है। यदि बात की जाए टेम्परेचर की तो टेम्परेचर जो इसके लिए होता है वो 25 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर सुटेबल होता है इन बैक्टीरिया के लिए। किसके? इन बैक्टीरिया के लिए 25 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर सुटेबल होता है। क्या होता है? सुटेबल होता। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? तो यहां पर आपका राइट आंसर क्या होगा? Option fourth 8.5 is the right answer. क्या होगा? 8.5 इज द राइट आंसर। ठीक है, क्लियर है? आगे बढ़ा जाए, आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन पूछा गया, Mollaret disease of wheat is caused by. जो आपका मोलिया डिजीज है वो किसके द्वारा लगता है? मोलिया डिजीज व्हीट का, व्हीट मतलब गेहूं का, किसका कॉजल ऑर्गेनिज्म वो किसके द्वारा लगता है? ग्लोबोडेरा रोस्टोचाइनेंसिस या फिर आपका हेट्रोडेरा अवेनी या फिर आपका मेलेडोगाइनी स्पीसीज या फिर आपका एंगुना ट्रिटिसाई। देखिए जो आपका ग्लोबोडेरा रोस्टोचाइनेंसिस होता है वो आपका होता है गोल्डन नेमेटोड। क्या होता है? ग्लोबोडेरा, ये आपका गोल्डन निमेटोड का साइंटिफिक नेम होता है। किसका? गोल्डन निमेटोड का साइंटिफिक नेम होता है। हेट्रोडेरा इवेनी की यदि हम लोग बात करते हैं तो हेट्रोडेरा इवेनी ये आपका मोलिया डिजीज का साइंटिफिक नेम या कॉजल ऑर्गेनिज्म होता है। मेलेडोगाइनी स्पीसीज की बात करते हैं तो ये आपका रूट नॉट निमेटोड होता है। क्या होता है? रूट नॉट निमेटोड होता है। रूट नॉट निमेटोड का मतलब होता है जो कि क्या करता है, रूट में ऐसे निमेटोड जो कि रूट में नॉट यानी कि गांठों को बनाते हैं। क्या करते हैं? गांठों को बनाते हैं, वो आपके क्या कहलाते हैं? रूट नॉट निमेटोड। और एंगुना ट्रिटिसाई की बात करते हैं तो एंगुना ट्रिटिसाई जो होता है वो आपका एक गाल निमेटोड होता है। क्या होता है? वो आपका एक गाल निमेटोड होता है जो कि आपका एक डिजीज होता है जिसे हम लोग कहते हैं ईयर कोकिल डिजीज। क्या कहते हैं? ईयर कोकिल डिजीज कहा जाता है। ये आपका जो ईयर कोकिल डिजीज होता है इसी के द्वारा ये कॉज होता है जिसे हम लोग क्या कहते हैं? गाल नेमेटोड कहते हैं। ठीक है, तो ear cockle disease of wheat जो कि किसके द्वारा लगता है? एंगुनिया ट्रिटिसाई के द्वारा लगता है। और जो माल्या मौल्या डिजीज है हेट्रोडेरा अवेनी, हेट्रोडेरा अवेनी जिस जो आपका जिसे हम लोग सीरियल सिस्ट नेमेटोड के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से? सीरियल सिस्ट निमेटोड के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं? सीरियल सिस्ट नेमेटोड के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? सुटेबल टेम्परेचर जो आपका नाइट्रिफिकेशन के लिए होता है वो आपका किसी किसी बुक में 25 से 35 डिग्री सेंटीग्रेड लिखा मिलेगा आपको, या फिर 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड भी लिखा मिलेगा। किसके लिए? माइक्रोबियल के लिए। ठीक है, माइक्रोबियल ये आपका जो आपके माइक्रोब्स होते हैं, जो आपके हमने बताया आपको नाइट्रोस्पाइरा, नाइट्रोविब्रियो, नाइट्रोसोलोबस, नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रोसोमोनास, इन सभी के लिए ये आपका सुटेबल होता है। ठीक है, क्लियर है?
राकेश मंडल जी क्लियर है? यानी कि यहाँ पर आपका टेम्परेचर क्या होगा, 25 से 35 यदि मिले, 25 से 35 भी सही है, और आपका कहीं कहीं पर 25 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड भी लिखा होता। क्लियर है? दोनों बातें आपको समान क्लियर हो गई होंगी। ग्लोडो, ग्लोबोडेरा रोस्टोचाइनेंसिस गोल्डन निमेटोड का साइंटिफिक नेम होता है। तो मोलिया डिजीज व्हीट का होता है वो किसके द्वारा लगता है? हेट्रोडेरा अवेनी के द्वारा लगता है। किसके द्वारा लगता है? हेट्रोडेरा अवेनी, जिसे हम लोग सीरियल सिस्ट निमेटोड के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से? सीरियल सिस्ट निमेटोड के नाम से भी जानते। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा? हेट्रोडेरा अवेनी। क्या होगा? Heterodera avenae. Maize is a monoecious plant in which male flower emerges. Question देखिए क्या पूछा गया, जो आपका मेज है वो आपका एक मोनोसियस प्लांट होता है। मोनोसियस प्लांट का मतलब ये है, मोनोसियस प्लांट का मतलब होता है कि जब मेल और फीमेल, पहली बात तो सबसे बड़ी बात यह है कि मेल और फीमेल फ्लावर क्या होते हैं, यानी कि इनकम्प्लीट फ्लावर होते हैं। इनकम्प्लीट फ्लावर का मतलब ये होता है कि इसमें मेल प्लांट, मेल जो आपका फीमेल हो, मेल जो होता है वो अलग फ्लावर में पाया जाता है, यानी कि मेल फ्लावर अलग होता है, फीमेल फ्लावर अलग होता है। ये दोनों फ्लावर आपके एक ही प्लांट पर पाए जाते हैं, वो आपका मोनोसियस प्लांट कहलाता है। क्या कहलाता है? मोनोसियस प्लांट कहलाता है। In which male flower emerges, जबकि जिसमें जो आपका मेल फ्लावर है वो कब निकलता है, कब निकलता है? ऑप्शंस दिए गए विथ फीमेल फ्लावर, यानी कि फीमेल फ्लावर के साथ, या फिर a week before emergence of female flower, या फिर आपका a week after germination of female flower, या फिर नन ऑफ these. बताइएगा इसका राइट आंसर क्या होगा। जितने भी लोग जुड़े हैं प्लीज एक बार बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या होगा? A week before emergence of female flower. Female flower के निकलने से एक सप्ताह पहले जो आपका मेल फ्लावर होता है वो पहले निकल आता है। यहाँ पर आपने देखिए प्लांट देखा होगा, देखिए ये कुछ ऐसी संरचना देखी है मेज के प्लांट में, इस प्रकार की ऊपर की ओर जो टॉप पर संरचना होती है जिसमें कुछ ऐसे ऐसी संरचना बनी हुई होती है, ऐसी संरचना बनी हुई होती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जो टॉप पर संरचना होती है जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे हम लोग टेशल कहते हैं। क्या कहते हैं? टेशल कहते हैं। और यही इसका मेल पार्ट होता है। क्या होता है? यही इसका मेल पार्ट होता है। और देखिए यहाँ पर ये कॉब लगी हुई होती है, कॉब, ये जो कॉब होती है, कॉब मतलब जो कह सकते हैं जो भुट्टा होता है, जो खाया जाने वाला पोर्शन होता है जिस पर ग्रेन फिलिंग होती है। ये जो ग्रेन फिलिंग होती है, Chandni Rani protandrous condition, protandrous condition मतलब क्या पूछ रही, बता दें इसके बारे में। क्या प्रोटेंड्रस कंडीशन का मतलब ये होता है कि जब आपका प्रो मतलब पहले और एंड्रस मतलब एंड्रूसियम। जब गाइनूसियम से पहले एंड्रूसियम आपका परिपक्व हो जाता है या कह सकते हैं मैच्योर हो जाता है, वह कंडीशन आपकी प्रोटेंड्रस कंडीशन कहलाती है। क्या कहलाती है? प्रोटेंड्रस कंडीशन कहलाती है। ठीक है, क्लियर है? सुधीर कुमार सर टेसल पहले निकलता है, बिल्कुल टेसल पहले निकलता है, बताया तो गया a week before emergence of female flower, एक सप्ताह पहले। ठीक है, तो ये देखिए टेसल है और यहाँ पर आपका क्या होता है, मेल पार्ट होता है। ये टेसल जो है ये मेल पार्ट होता है और ये क्या होता है, ये आपका सिल्क, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जिसे हम लोग फीमेल पार्ट कहते हैं, जो आपका क्या होता है, फीमेल पार्ट होता है। क्या होता है, फीमेल पार्ट होता है। ठीक है, क्लियर है इतनी बात? तो यहाँ पर जो आपका राइट आंसर होगा वो क्या होगा, ठीक है, ये आपका इसका राइट आंसर क्या होगा, a week before emergence of female flower. और बता दें आपको जो आपका मेज होता है वो मेज जो है आपका कैसा है, क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप होती है। कैसी होती है, क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप होती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, मेज कहते हैं। मेज में जो रूट होती है वो आपकी टैप रूट भी पाई जाती है। टैप रूट जानते हैं जो जिसे हम लोग सहारा देने वाली रूट कहते हैं, वो आपकी मेज में टैप रूट भी पाई जाती है। ठीक है, क्लियर है। आगे देखिएगा अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया, अगले क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। तो क्वेश्चन पूछा गया what is the size of silt particles in USDA classification of soil texture. USDA के अनुसार जो आपका सॉइल टेक्सचर होता है, सॉइल टेक्सचर का मतलब क्या होता है, proportion of proportion of sand silt and clay is known as a, उसे हम लोग क्या कहते हैं, सॉइल टेक्सचर कहते हैं। दो, दो टर्म होते हैं, हमेशा याद रखिएगा, एक होता है सॉइल टेक्सचर, एक होता है सॉइल स्ट्रक्चर। दोनों में बहुत थोड़ा सा डिफरेंस होता है। सॉइल टेक्सचर होता है the proportion of the sand silt clay is known as a soil texture, और सॉइल स्ट्रक्चर क्या होता है, the arrangement of the soil particles is known as a soil structure. उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे सॉइल स्ट्रक्चर कहा जाता है। देखिएगा यहाँ पर जो आपके ऑप्शंस दिए गए लेस देन टू मिलीमीटर या फिर 0.002 से 0.05 मिलीमीटर, 20 टू 500 mm या फिर 50 टू 100 mm। देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, 0.02 से लेकर के 0.05 मिलीमीटर तक होता है। ठीक है, बिल्कुल क्लियर है। यहाँ पर देखिएगा आ, क्या नाम है, निवेथा के बता रहे हैं, हाँ बिल्कुल सही है। चांदनी रानी टू बता रही हैं, बिल्कुल क्लियर है। अनीस सिंह बी, अपना जी के दो, बिल्कुल क्लियर है, सभी लोग बिल्कुल राइट है। थोड़ी सी हम लोग बात कर लेते हैं इसके बारे में। तो देखिए यहाँ पर आपके सॉइल पार्टिकल्स लिखेगा, इधर आपके पार्टिकल डायमीटर, ये आपका यूएसडीए के अनुसार बताया गया डाटा है और ये आपका I triple S के अनुसार बताया गया डाटा है, ठीक है। तो देखिए वेरी कोर्स सैंड जिसका आकार होता है दो से लेकर के एक मिलीमीटर, कोर्स सैंड एक से 0.5, मीडियम आपका 0.5 से 0.25, फाइन सैंड आपका क्या होता है 0.25 से 0.1 और सिल्ट आपका 0.05 से 0.002 और क्ले आपका 0.002 से लेस देन यानी कि उससे भी छोटा होता है। क्या होता है? Less than 0.002। I triple S की बात करते हैं तो देखिए वेरी कोर्स सैंड जो होती है वो आपकी दो से बड़ी होती है, दो मिलीमीटर से भी बड़ी होती है। कोर्स सैंड की यदि हम लोग बात करते हैं तो 0.2 से टू तक होती है और मीडियम सैंड जो है वो I triple S के अनुसार कोई उसका क्लासिफिकेशन नहीं है, ठीक है, यानी एनसी का मतलब होता है not classified. Fine sand का आकार I triple S के अनुसार 0.2 टू 0.02 होता है, सिल्ट का 0.02 से लेकर के 0.002 होता है और क्ले का कितना होता है 0 पॉइंट लेस देन 0.002 होता है, ठीक है। क्लियर है? इतनी बात क्लियर है? अच्छा, इमेज ब्लर है, क्लियर नहीं है, चलिए हमने अपने मुंह से बोल के बता दिया ना, सुन लीजिएगा अच्छी तरीके से, फिर भी दिख रहा होगा वैसे क्लियर, ठीक है। आगे देखिएगा तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी कि ये जो आपका सॉइल टेक्सचर या फिर जो भी आपका इसका क्लासिफिकेशन होता है उसके बारे में इस आपको चीज़ें पता चल गई, ठीक है। आगे देखिए, rice grassy stunt and ragged stunt is transmitted by, जो आपका राइस में ग्रासी स्टंट और रैग्ड स्टंट होता है वो ट्रांसमिटेड किसके द्वारा ट्रांसमिट होता है, किसके द्वारा ट्रांसमिट होता है? Thrips, brown plant hopper, green leaf hopper या फिर आपका व्हाइट लीफ हॉपर, वो आपका किसके द्वारा ट्रांसफर होता है? तो ग्रासी स्टंट जो आपका डिजीज होता है, ग्रासी स्टंट या फिर आपका रैग्ड स्टंट, ये आपका होता है ब्राउन प्लांट हॉपर, जिसे हम लोग बीपीएच के नाम से जानते हैं। इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है? नीला पर्वता, नीला पर्वता ल्यूगेंस होता है। क्या होता है? नीला पर्वता ल्यूगेंस इसका साइंटिफिक नेम होता है। किसका? ब्राउन प्लांट हॉपर का, ठीक है। देखिएगा हम आपको दिखा देते हैं कि ब्राउन प्लांट हॉपर कैसा होता है। ब्राउन प्लांट हॉपर देखिए कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। क्या? ब्राउन प्लांट हॉपर कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। ऋषभ राज चौहान बीपीएच बता रहे हैं, राकेश मंडल तीन बता रहे हैं, तीन यहाँ पर नहीं होगा, ग्रीन लीफ हॉपर नहीं करता है।
उसके बाद आपके लिग्वेंस बता रहे हैं, नीला पर्वता ल्यूगेंस, हाँ बिल्कुल क्लियर। यहाँ पर आपका जो राइट आंसर होगा ब्राउन प्लांट हॉपर कह सकते हैं, या फिर उसे आप लोग नीला पर्वता ल्यूगेंस भी कह सकते हैं, ठीक है, क्लियर है। तो राइस ग्रासी स्टंट और रैग्ड स्टंट डिजीज जो आपका ट्रांसमिट होता है वो किसके द्वारा होता है, ब्राउन प्लांट हॉपर के द्वारा होता है। थ्रिप्स की यदि बात की जाए तो जो आपका थ्रिप्स होता है इसकी फैमिली क्या होती है, थ्रिप्स की फैमिली हमेशा याद रखिएगा थ्रिपडी होती है, और इसका ऑर्डर हमेशा पूछा जाता है थाइसेनोपटेरा। क्या होता है, थाइसेनोपटेरा होता है। हम आपको एक बात बताएं, आपने एक राइस में राइस में एक आपका सुना होगा लगता है डिजीज इंसेक्ट लगता है जिसे हम लोग गंधी बग कहते हैं। क्या कहते हैं, राइस गंधी बग। क्या कहा जाता है, राइस गंधी बग कहा जाता है। ये जो राइस गंधी बग होता है इसका साइंटिफिक नेम क्या होता है, लेप्टोकोराइजा वेरिकॉर्निस होता है। अब ये जो आपका लेप्टोकोराइजा होता है, आपने देखा होगा बरसात के समय जब धान पर मिल्किंग स्टेज होती है, क्या होती है, धान में जब मिल्किंग स्टेज होती है उस मिल्किंग स्टेज पर ही ये अटैक करता है। और जब ये अटैक करता है तो उस मिल्क को इसके यहाँ पर एक ग्लैंड पाई जाती है, जिस ग्लैंड में उस मिल्क को क्या करता है, यहाँ पर एक कह सकते हैं टॉक्सिक सबस्टांस होता है। जब देखा होगा जब राइस की फसल बहुत ज़्यादा होती है बरसात के समय में, जब मिल्किंग स्टेज होती है, तो यदि वो कीट मर जाए या उसकी डेथ हो जाए किसी कारणवश हमारे आ, हमारे द्वारा या फिर कहीं पर भी जब आप बाहर निकलते हैं तो एक बहुत बुरी बदबू आती है, बहुत बुरी बदबू आती है, बहुत बुरी स्मेल आती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं, जब इसमें बहुत बुरी बदबू आती है, यहाँ पर जो टॉक्सिक ग्लैंड होती है उससे ये आपका जो पदार्थ होता है सीक्रेट होता है, जिसके कारण हमें क्या होती है, बहुत बुरी दुर्गंध आती है। इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया, राइस गंधी बग। कैसी बदबू आती है, गंदी बदबू आती है, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया, राइस गंधी बग नाम रखा गया। क्या नाम रखा गया, लेप्टोकोराइजा वेरिकॉर्निस कहते हैं, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया, राइस गंधी बग नाम रखा गया। ठीक है, क्लियर है। पूछा जाता है ये किस स्टेज पर अटैक करता है, तो ये मिल्किंग स्टेज पर अटैक करता है। और इसके अलावा यदि बात की जाए तो जो ये अटैक करता है जिस ग्रेन को खाता है उस ग्रेन, वो ग्रेन आपके कैसे हो जाते हैं, चैफी ग्रेन हो जाते हैं। कैसे हो जाते हैं, चैफी ग्रेन कहते हैं। चैफी मतलब उसके अंदर कुछ पोर्शन नहीं बचा होता है, सिर्फ ऊपर का जो आउटर कवरिंग होती है सिर्फ बचा वही बचा रह जाता है, बाकी उसमें कुछ नहीं बचा रहता है। वही आपका क्या होता है, राइस गंधी बग कहलाता है। क्या कहलाता है, राइस गंधी बग कहलाता है। अगला क्वेश्चन देखिए पूछा गया, अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया देखिएगा।
The functional और मेटाबॉलिज्म न्यूट्रिएंट्स वाज गिवन by, जो आपका फंक्शनल और मेटाबॉलिज्म न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो वाज गिवन बाय किसने दिए थे? किसने दिए थे? अर्नान एंड स्टाउट नामक वैज्ञानिक ने, या फिर आपके निकोलस ने, या फिर आपके मेयर एंड ब्राउन ने, या फिर आपके जस्टिस वॉन लिविंग ने। ये जो है आपका इसका राइट आंसर क्या होगा, सभी लोग टाइप करके बताइएगा, कमेंट सेक्शन में आंसर दीजिएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा सभी लोग बताइएगा। देखिए Arnand and Stout, Arnand and Stout की यदि बात की जाए तो अर्नान एंड स्टाउट ने एसेंशियल मिनरल एलिमेंट क्या दिया था? Essential mineral, essential mineral element term दिया था। पहली बात एसेंशियल मिनरल एलिमेंट टर्म दिया था, और ये टर्म कब दिया था? सन 1939 में। कब दिया था? 1939 में दिया था। और आपके अर्नान एंड स्टाउट नामक वैज्ञानिक ने ही क्या किया था, जो एसेंशियलिटी, क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी है, क्राइटेरिया ऑफ एसेंशियलिटी, वो आपके भी किसने दिए थे? वो भी आपके अर्नाउन एंड स्टाउट ने दिए थे। और वो कितने थे? तीन, थ्री क्राइटेरिया दिए थे। कितने? थ्री क्राइटेरिया दिए थे। किसने दिए थे? आपके अर्नान एंड स्टाउट नामक वैज्ञानिक ने। किसने दिए थे? अर्नान एंड स्टाउट नामक वैज्ञानिक ने दिए थे। एसेंशियलिटी ऑफ न्यूट्रिएंट बिल्कुल क्लियर है, सुधीर कुमार जी बता रहे हैं एसेंशियलिटी न्यूट्रिएंट, सनम जी बता रहे हैं essentiality of nutrient, Sudhir Kumar 1939, ठीक है, बिल्कुल क्लियर। निकोलस की यदि बात की जाए तो निकोलस ने आपका फंक्शनल और मेटाबॉलिज्म न्यूट्रिएंट दिए थे। क्या दिए थे? फंक्शनल और मेटाबॉलिज्म न्यूट्रिएंट दिए थे। मेयर एंड ब्राउन, इन्होंने ब्राउन ने क्या किया था? निकिल जो टर्म है निकिल, वो निकिल टर्म, निकिल को ऐड किया था as a, as a essential nutrient के रूप में, ब्राउन एट ऑल, यानी कि मेयर और।